दोस्तों एक बात हम लोगों ने बॉलिवूड में देखी है कि भाई अक्षे और अजे देवन की किसी सूपर डूपर हिट फिल्म के सिक्वल से इन दोनों कलाकारों का नाम बाहर हो जाता है तो इससे फिल्मों की दीवानों को कोई फर्क नहीं पड़ता है लेकिन यहीं पर अगर मैं आप लोगों से बात कहूं कि भाई शारुक खान की किसी सूपर डूपर हिट फिल्म के सिक्वल से इन कलाकारों का नाम बाहर हो जाता है तो इससे भाई शारुक और सल्मान खान के दीवानों को काफी फर्क पड़ता है और वो सीधे तोर पर ये बा कि भाई आप अपने फिल्म खुद बनाई और खुद सिनेमा घरों में जाकर देखिए अब देखिए खाल फिलाल में ही डॉन के पार्ट थर्ड को लेकर ये जानकारी हमों के सामने आई थी कि भीया इस फिल्म से शारुक खान बाहर हो चुके है और इस फिल्म में शारुक को रिप्लेस करने वाले है रनवीर सिंग लेकिन भीया जैसे ही ये नाम किंग खान के दिवानों के सामने आया कि भीया इस फिल्म के छोटे से ग्लिम्स को ही इतना डिसलाइक मिला कि भीया इस से इस फिल्म के मेकरों के हौसले जो है वो पस्त हो गए और इस फिल्म को लेकर हाग फिलाल में ही ये जानकारिया हम लोगे सामने आने लगी कि भीया ये फिल्म कुछ दिनों के लिए डबे में डाल दी गई है और भाई इस फिल्म के में कर किसी भी तरह से शारुख खान को एक बार फिर से बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि वो इस फिल्म का हिस्सा बन जाए ठीक ऐसा ही होता है भीया सल्मान खान के फिल्मों के साथ भी है अगर भीया सल्मान खान के किसी सूपर डूपर हिट फिल्म के फ्रेंचाइजी से पत्ता कट चुका है और इस फिल्म में ना ही सल्मान खान नजर आएंगे ना ही अनिल कपुर नजर आएंगे और ना ही फर्दिन खान नजर आएंगे तो भीया इस खबर को सुनते ही भीया इस फिल्म के दिवालों ने ये बात कही कि भीया जब सल्मान खान की इस फिल्म में हो क्लियर कर दी कि भीया हम तो इस फिल्म को जरूर बनाएंगे और इस फिल्म को इस फिल्म को डिरेक्ट करने वाले लेकिन विया इस जानकारी के साथ में आप लोगो एक और जानकारी देना चाहूंगा कि भाई जब इस फिल्म की घोश्ना की गई तो भीया इस फिल्म के डिरेक्टर यहांनी कहनी इस बस्वज मी नहीं बात कही ही कि भीया बेना सलमान खान की यह फिल्म तो पूरी हो इन्हीं है तो भाई अनिस बजबी कैसे ये बात कह रहे है तो भीए इन सब बातों को दर्किनार रखते हैं और आपको यह बात देते हैं जानकारी ऑगिया दे फिल्म फ्लोर पर जाने वाली और इस फिल्म में अब इन तीनों कलाकारों को एक्टर से नजर आने वाली हैं उनको भी लेकर जानकारिया हमनों सामने आने लगी है यानि कि भीया इस फिल्म को लेकर ये जानकारिया हमनों के सामने आई है इस फिल्म में इन तीनों कलाकारों का पुजी जो अदाकारा नजर आएंगी वो होंगी शरदा कपूर, कृति से नौल और मानुसी छिलर तो भाई सल्मान खान का नाम आउट लेकिन भाई इस फिल्म के डिरेक्टर अनिस बजमी ये बात कह रहे हैं भाई इस फिल्म में वो होंगे तो भाई कैसे होंगे क्योंकि भाई एक मयान में दो तलवार कभी रह सकते हैं क्या क्योंकि भाई इस फिल्म में अगर अरजुन कपूर है तो भाई ये बात तो हम सब अच्छी तरीके से जानते है कि भाई सल्मान खान ने बोनी कपूर को लेकर ये बात कही है कि विया उनसे उनकी कोई अदावत नहीं है लेकिन वो अरजुन कपूर के साथ दोस्ती नहीं बढ़ाने वाले है यानि कि भाई अरजुन कपूर ने जो दर्द दिया है सल्मान खान की फैमिली को उससे आज भी ओवर नहीं पाई है सल्मान खान की फैमिली तो भाई अब सल्मान खान की फिल्म में अगर सल्मान खान को रिपलेस कर रहे हैं अरजुन कपूर तो भी या क्या ये बात सल्मान खान के दीवानों को हजब होगी अपने कमेंट के मादियम से हमें जरूर बताईएगा तो बॉलिवूट से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जाने के लिए हमारी चैनल ले आने के बार इंजेक्शन को लाइक करना ना बुलिगा और माने अफडेट्स को जाने के लिए बलाएकन को जोर्द वाईएगा